हेलो स्टूडेंट्स, आज अपन पढ़ेंगे class 1st का semester second and chapter 4 MEASUREMENT। अब यहाँ पे आपको क्या दिख रखी है, बहुत सारी पेंसिल्स दे रखी है। अब देखो यहाँ पे इस फर्स्ट पेंसिल का नेम क्या है, A B C D E F G, है ना। यहाँ पे कितनी पेंसिल्स हो गई है, 1 2 3 4 5 6 7। यहाँ कितनी पेंसिल्स है, 7। और 7 ही पेंसिल के क्या है, नेम डिनोट भी कर रखे, कैसे, ए बी सी डी से। अब आपको यहाँ पे क्या है देखनी है पेंसिल कि सबसे बड़ी पेंसिल कौन सी है, फिर उससे छोटी कौन सी है, ये आपको यहाँ पे आपको मेजर करना है। अब देखो यहाँ पे क्वेश्चन है, which pencil is the longest. अब लॉन्गेस्ट यानी क्या होता है, लंबा यानी कि बड़ा। तो आपको यहाँ पे बताना है कि सबसे बड़ी पेंसिल कौन सी है। तो कौन सी है सबसे बड़ी पेंसिल, ए है कि बी है, सी है, डी ई एफ जी। कौन सी पेंसिल है, जी। तो अपन यहाँ क्या लिखेंगे, जी, है ना। आया समझ में। अब जैसे नेक्स्ट देखो, which pencil is the shortest. सबसे शॉर्टेस्ट पेंसिल कौन सी है, ए है कि B C D E F G. सबसे छोटी पेंसिल कौन सी है, ए। तो आप यहाँ क्या लिखोगे, ए। फिर नेक्स्ट देखिए, which pencil are of the same length, मतलब कौन सी पेंसिल एक जैसी है। तो देखो यहाँ पे बी भी सेम लेंथ की है और डी भी सेम लेंथ की है, तो आप क्या लिखोगे, बी और डी। तो यहाँ पे बी और एंड डी, मतलब दोनों पेंसिल की लेंथ क्या है, सेम है। अब which pencil is second longest, मतलब फर्स्ट लॉन्गेस्ट में तो कौन है, जी। अब उससे थोड़ी सी छोटी, तो उससे थोड़ी सी छोटी में कौन है, एफ। तो यहाँ क्या लिखोगे आप, एफ। फिर नेक्स्ट देखो, name the pencil lying between D and F. और डी और एफ, अब डी और एफ के बीच में कौन है, ई। तो आप क्या लिखोगे यहाँ पे, ई। फिर नेक्स्ट देखो, name the pencil lying between C and E. अब सी और ई के बीच में कौन है, डी। तो आप यहाँ क्या लिखोगे, डी। अब नेक्स्ट देखो, name the pencil lying closest to G. अब जी के क्लोजेस्ट कौन है, एफ। तो आप यहाँ क्या लिखोगे, एफ। आया बच्चों समझ में? ऐसे ही अब आपको इसकी पूरी प्रैक्टिस करना है। Thank you and have a nice day.